दोस्तों आज की इस वीडियो पे हम बात करेंगे इथिरियम कॉइन के बारे में इथिरियम कॉइन के मीड सेप्टमबर में काफी बड़े अपडेट है इस अपडेट का क्या असर इथिरियम पे आपको देखने को मिल सकता है इसके ओपर यहाँ पर बात करेंगे साथ में आप आपको डिस्क्रप्शन पर टेलिग्राम की लिंक होगी वह आप जोइन करो और अभी तक आपने हमारे योटूब जनल को सस्क्राइब नहीं क्या है तो सस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि जो मैं वीडियो बनाओ उसका आपको अपडेट मिलता रहें दोस् इथिरियम प्रोजेक्ट के ऊपर अगर हम बात करें तो बिटकोईन के बाद अगर सबसे ज़्यादा कोई टरस्टेवल प्रोजेक्ट मार्केट में हमें यहाँ पर दिखती है तो वो इथिरियम ही यहाँ पर माना जाता है बेसिकलिए अगर हम बात करें तो इथिरियम के य यहां पर वर्क करती है मतलब जो इसकी ब्लॉक्चेंअ उसे आप पूफ-अप-पर के हिसाब से बताऊ व यहां काम कर रही थी और इस हिसाब से अगर इथिरियम की आपको माइनिंक करनी हो जैसे कि कि अगर Bitcoin की Mining करनी हो तो उसके कई सारी सेट अप माइनिंग मसीन हो हाड इवेर्स हो हाइए इलेक्रिक सिटी कंजप्शन हो तो काफी ज़्यादा ये सब की यूजेस होते हैं ठीक इसी तरह से आपने इथिरियम में भी देखा होगा इंडिया में भी कई सारे आपको माइनिं हाड इवेर्स देखने को मिले होंगे जिसके थूरू इथिरियम की Mining की जाती है इसके बार Electric Inception काफी ज़्यादा होता है प्लेस लेती है तो इसे में काफी सारे खर्च होते हैं और साथ में इस Mining से environment को भी कही न कहीं नुकसान होती है तो बैसिकली जो इसकी update है कि इथिरि अबर में कभी यह निवज आपको देखने को मिल सकता है कि इसकी जो ब्लॉक्चेन है वह प्रूफ ऑफ स्टैकिंग पर वर्क करेगी प्रूफ ऑफ स्टैकिंग के बारे में बात करें तो जिस तरह से आप अपनी क्रिप्टो को स्टैक करते हो तो उस तरह से आप इथिरियम की स्टैकिंग करके आप अपने यहाँ पर जो माइनिंग होती है वो आप यहाँ पर कर सकते हो दोस्तों किसी भी स्ट्रॉंग प्रोजेक्ट को आपको पहचानने के लिए तीन चीजे आपको वहाँ पर हमेशा देखना चाहिए पहला कि वह डिसेंटरलाइज हो जो कि इथि गैनों या इथिरियम पर आज तक किसी तरगा साइबर एक नहीं देखी है तो तीसरी हैं अगर हम यहाँ पर बात करें तो उसनी जो मेंचम होती हे जो ब्लॉटेन होती हैं अगर वह प्लोफ अब यहां यहाँ पर देखने को मिल दाएं यह decentralized थी जो कि सभी जानते थे और साथ में काफी ज़्यादा security लेकिन अब यहाँ पर scalability के बारें बात करें तो अब Ethereum का जो transaction है वो काफी ज़्यादा scalable हो जाएगा मतलब कि अगर आप किसी को Ethereum transfer करते हो तो पहले जो fee करती थी जो काफी ज़्यादा हुआ करता था मतलब अगर आप $20 किसी को send कर दे हो तो ऐसा होता है कि $20 का आपका fee ही वहाँ पर कर जाती है तो ऐसे situation पर जो आपका fee है वो काफी ज़्यादा बचेगा और जब यह scalability यहाँ पर होगी तो Ethereum के transaction speed भी काफी ज़्यादा smooth होगी और जो इसकी charges होंगे वो काफी कम हो जाएंगे अब यह चीज़े अगर होती है यहाँ पर तो आने वाली time पर Ethereum का जो use of case से वो और ज़्यादा यहाँ पर बढ़ेगा और इससे Ethereum के price में आपको bullish segments देखने को मिलेंगे तो Ethereum merge का यह update मतलब इसकी proof of work से proof of stacking पे यह blockchain का यहाँ पर जो transfer होगा जो conversion होगा इससे Ethereum को काफी ज़्यादा फाइदा होगा और जो Ethereum के dap से मतलब जो भी यहाँ पर Ethereum में अपने project लाना चाते हैं उसकी यहाँ पर काफी ज़्यादा बचत होगी और इसे में project काफी ज़्यादा hype यहाँ पर create करेगी अगर हम बात करें कि कौन-कौन से से project हैं जो post मतलब proof of stacking पे चल दें तो यहाँ पर कई सारे project हैं जो आप देख सकते हो Cardano है, Solana है, Elgo है, इसके बाद XTZ है और यह सब जब भी यहाँ पर proof of work से proof of stacking पे यहाँ पर convert होई तो उसमें काफी अच्छा hype create होई और काफी अच्छा इस्टर के coin ने काफी अच्छा pump यहाँ पर किया है तो पिछले कुछ टाइम से अगर आप यहाँ पर देखोगे तो 950 डोलर का low बनाने के बाद यह सीधा यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 2000 डोलर तक का high बनाया है जिर्फ इस news के कारण और यह काफी बड़ी update यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है दोस्तों अगर यह news आप यह सपोच करो कि 2021 में अगर आई होती ethereum merge के बारे में तो यकिनान इसकी जो ethereum का जो price था वो आपको 10-12,000 डोलर पे देखने को मिल रहा होता लेकिन अभी फिलाल various market है और इस कारण से अगर हम देखें तो ethereum के price में जो pump होना चाहिए था वो अभी फिलाल यहाँ पर नहीं हुआ है लेकिन next bull run पे जब भी एक bull run हो तब आपको ethereum का price काफी जादा high देखने को मिलेगा region अगर हम बात करें तो इस बार जैसे कि आपने इस bull run पे आपने देखा finance smart chain पे काफी सारे token आना शुरू हुए तो ठीक इसी तरह से ethereum base पे बहुत सारे token आना शुरू होंगे और ethereum के जो daps होंगे काफी ज़्यादा यहाँ पर develop होंगे इस कारण से ethereum के जो project है वो काफी ज़्यादा hype create करेगी जब भी market में एक bull run आपको देखने को मिलेगा हो सकता है कि इस bull run पे आपको ethereum का price 12,000 डोलर 15,000 डोलर तक भी आपको देखने को मिल सके अब अगर हम short term के हिसाब से यहाँ पर सोचे तो mid September को मतलब 15 से 20 September को कभी भी यह news आएगी कि ethereum का जो blockchain है वो proof of working से proof of stacking पे work करना शुरू हो चुका है अब यहाँ पर दो चीज हो सकती है या तो ethereum का price काफी ज़्यादा pump करेगा लेगिन ethereum का price यहाँ पर pump कर चुकी है काफी अच्छी pump यहाँ पर हुई है तो दूसरी scenarios यह भी बनती है कि जैसा कि crypto market में आपने देखा कि जब भी news near होती है सामने होती है तो ऐसे time पर price से decrease होती है price का down होना सुरू हो जाता है तो मेरा मानना है कि अगर आपको यह news देखने को मिले तो उस समय अचानक से entry आपको नहीं करनी है थोड़ा सा वहाँ पर alert रहना है मैं भी कि वहाँ से fall भी आना सुरू हो जाए क्योंकि बहुत सारे लोग वहाँ पर book करेंगे अपनी profit को book कर सकते हैं और इससे हो सकता है कि price में down देखने को भी मिल सके हाला कि chances है यहाँ पर कि यह पंप ही करेगी क्योंकि यह काफी बड़ी update है किसी भी coins का खासकर ethereum जैसे coin का किसी other blockchain पर यहाँ पर convert होना pro for stacking पर convert करना एक बहुत बड़ी update है और इससे में project की use of case काफी ज्यादा बढ़ती है तो ज्यादा chance है कि यहाँ से pump भी market में कर सकती है अब अगर हम sotum के हिसाब से बात करें कि ethereum पर फिलाहाल क्या technically हमें देखने को मिल दी है तो यहाँ पर अगर आप देखो यह मैंने 4 hour का chart यहाँ पर open किया है और यहाँ पर देखोगे तो ethereum का जो price है वो इस trend line को काफी अच्छा यहाँ पर support कर दिये जो आप यहाँ पर देख सकते हो तो यह काफी अच्छा यहां पर support कर दिये अब इसमें अगर हम खास चीज़े यहां पर देखे तो यहां पर support करने के बाद आप यहां पर यह देखोगे कि जो इसकी moving average है जो की बनती है 21 की और 50 की इस ने यहां पर दोनों को यहां पर breakdown यहां पर की है और जो इसकी support थी वो ल इस train line को यहां पर touch करती है फिर अगर हम देखे तो इस train line को touch करने के बाद 50 के 21 के moving average को breakdown करती है और लगभग 50 के moving average पर support बनाती हुए फिर से इस train line को यहां पर touch करती है फिर अगर हम देखे तो इस train line को यहां पर इसने touch किया है जो कि आप यहां पर देख सकते हो तो इस train line क को टच करने के बाद यहां पर जो इसकी 21 की मोविं जय वह ब्रेंक्डाउन हुई है इसके बाद यह 50 कि मोविंग जो रेट काणर में आपको दिख रही है यहां से चांस यह है कि यहां पर सपोर्ट तो यहां पर नम करें लेकिन यह भी चांस हैं कि इस एरिया आपकी buying zone बनती है वो बनती है 1740 डोलर पे तो इस area पर आप buy कर सकते हो 5-10% के stop loss के साथ इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखे तो फिर आपको इस area में buying बनती है जो की बनती है 1583 डोलर पे तो अगर इस area के नीचे यहाँ पर candles close होती है 1737 डोलर के नीचे तो फिर आप 1583 डोल होगे तो यहाँ पर जो 50 की moving average थी यहाँ पर 50 का जो moving average था इसमें फोर आवर चार्ट में support बनाने की कोसिस की गई लेकिन यहाँ पर breakdown यहाँ पर हुआ और इस support को इसने यहाँ पर touch की सेम अगर situation हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर इस moving average को breakdown किया जा रहा है जो आप देख सकते हो कि इसे break होते हुए हमें देखने को मिल दी है तो मैं भी कि यहाँ पर यह moving average यहाँ पर break होगी और जो इसकी support बनती है जो कि है 1740 डॉलर पे यहाँ पर touch करने का बाद एक अच्छा खासा pump हो सकता है तो फिलाल मेरे ख्याल से अभी आपको wait करने चाहिए और हर बरी मे आपको यहाँ पर buy नहीं करना चाहिए 1740 डॉलर में आप यहाँ पर buy कर सकते हो और इसके नीचे अगर candles close होती है तो फिर आप 1583 डॉलर पर buy कर सकते हो long term के thinking के हिसाब से ethereum बहुत बड़ा project है और अच्छे खासी profit यहाँ पर दे सकती है बर short term में आपको थोड़ा सा alert रहना है और इन जो आपको मैंने अभी आपको technical analyze की थूर बताया है इसे आपको follow करना है बाकी आप telegram को follow कर सकते हो अगर मुझे वहाँ पर कुछ buying जो दिख वीडियो में एक नए information के साथ तब तक लिए goodbye जय हिंद